गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो? I hope सब अच्छे होंगे। और आज मैं बनाने जा रही हूँ सुबह सुबह अनियन ki pakaudi, यानी ग्रीन जो प्याज रहता है उसकी। और उसमें डाला है मैंने कुछ गोभी और कुछ आलू, और ये डाल रही हूँ ड्राई मसाले। मसाले में डाला है स्वाद के अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और आधा चम्मच डाली मैंने साबुत सौंफ। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है जो सौंफ रहती है। तो गाइस मैं आ, मतलब मॉर्निंग में पकौड़ी बना रही हूँ, तो आ जाइए आप लोग भी। और ये ग्रीन प्याज की पकौड़ी बहुत टेस्टी बनती हैं, क्योंकि सीज़न के हिसाब से जो सब्जियाँ आती हैं वो बहुत टेस्टी होती हैं। और इस समय तो green onion का सीज़न है, तो बहुत फ्रेश आ रही है मार्केट में और आसानी से मिल भी जा रही है, हर सब्जी वाले पे मिलेगी ये इस समय। तो मैंने सोचा आज इसी का नाश्ता करा आ, करते हैं। तो बहुत ही अच्छी बनी थी और एक बार में मैंने काफ़ी डाल दी थी। देखो दो बार में जितना बैटर था पूरा ख़त्म हो गया, तो मैंने ज़्यादा ऑयल डाल रखा था। तो गाइस आप भी ट्राई करना green onion की, और या फिर जो बनाते हैं तो कैसे कैसे बनाते हैं मेरे साथ तो ज़रूर शेयर करना और कमेंट बॉक्स में अच्छे अच्छे कमेंट करना। और काफ़ी टेस्टी बनी थी। और चाय बन रही है दूसरी तरफ, और एक तरफ मैंने पकौड़ी बनाई, आ, मतलब मिक्स वाली, इसमें गोभी आलू सब कुछ है, या फिर आपके पास जो सब्जी हो वो डाल सकते हो, लेकिन काफ़ी टेस्टी बनती हैं। तो कभी-कभी तो चलता है सब कुछ, लेकिन काफ़ी ऑयली हो जाती है ना, ऑयली फूड हो जाते हैं पकौड़ी वगैरह। लेकिन आज मैंने बहुत दिन बाद बनाई, तो कभी-कभी तो चल ही जाता है गाइस। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना तो कैसी लगी कैसी नहीं लगी। और मीडियम आंच में इसे सेकना ताकि ये अंदर से अंदर तक सिक जाए और कच्ची ना रहे अंदर से, और ऊपर से जले नहीं, ताकि फ्लेम मतलब थोड़ा लो फ्लेम ही रखें और थोड़ा ध्यान रखें कि हाई फ्लेम पे ना तलें। हाई फ्लेम से क्या होगा कि जो प्याज के पत्ते हैं वो जल के बेकार हो जाएंगे और उसका टेस्ट एकदम कड़वा आने लगेगा। तो तलते समय थोड़ा ध्यान दें, लेकिन बनती बहुत जल्दी से हैं और बेसन भी इसमें कम ही जाता है, ज़्यादा बेसन नहीं जाता और बहुत अच्छे से बन जाती हैं। कोई इजी है बनाना, कोई मुश्किल नहीं होती इसे बनाने में, और अच्छे से बन के रेडी है। या फिर जब कोई मेहमान वगैरह आता है तभी भी हम आप लोग ट्राई कर सकते हैं। तो आ जाइए, चाय छान देती हूँ, पकौड़ी बन गई तो नाश्ता कर लीजिए और कैसा लगा बताना। तो बाय बाय गाइस, मिलती हूँ।